प्रिस्ट में मेरे प्रिया भाई इंतदा बहनों हम लोग मैं महीने में पहुंच गये हैं मैं महीना मादा कली से दुआरा मादा मर्यम के लिए समर पिद रहे साल में दो बाप दो महीने मादा मर्यम के लिए समर पिद रहे ऑक्टोबर महीना रोशरी के महीना हम जानते हैं और इस महीना में रोशरी एवम उसके साथ साथ विशेश नुवे नाभी मादा मर्यम के प्रिदी हम लोग चलाते हैं पिछले एक तारीक हो हम लोग संद योसफ का पर्व मनायत स्रेमी कोंग का संद जब भी हम लोग इस संद के बारे में देखते हैं या आज विशेशुद से उस पर तोड़ा सा मन जिंदन करेंगी जब भी संद योसफ का पिचर देखते हैं तो हमेशा मदमर्यम उनके साथ हैं बालग एस उनके साथ हैं उसी के साथ साथ एक चरवाहे के डंड़ा जैसे उनके साथ हैं और उसी में एक फूल भी इसके पीचे एक कहानी है और ये बात एक कहानी हमारे बाइबल में नहीं लिखा है एक अपोख्रिफल किताब से लिया गया है अपोख्रिफल माने अप्रमादित याने बाइबल में नहीं लिया हुआ आउटसेड बाइबलि उसमें लिखते हैं जब मादा मर्यब की माबाव, योवा की और अन्या दोनों में सादी हो गई साधी होने के बहुत साल के बाद भी उन्हें कोई संदार नहीं हुआ इसके प्रदी वो समय उसकी अवहिल न किया गिया लेकिन वो अपने इस वर्प परोसा रही और यही प्रातना करती दे कि हमें एक संदार थे चाहिए वो बेटी हो या बेटा अपने पहले उटे पुत्र को या पुत्री को अब लोग बेट के रूप में मंदर में चड़ाएगी कुछ साल बाद उन्हें एक पुत्री मिले मदा मरिया अपनी परदिग्या के अनिसा मरिया को मंदर में समर्प दिखिया और मरिया वही तीन साल से उस मंदर में रहका अपना पालन पोर्शन अपना जीवन को आगे बढ़ाया जब मरिया तेरे साल के हुई तो इस मंदर में उन्हें जीवन कंटिनियर करना बहुत ही कते क्योंकि 13 साल तक लेड़ी कियों को मंदिर में रहने की दीदी थे जब मरियां 13 साल कुई तो मंदिर वालों के बीच में एक संथे क्योंकि 13 साल के बाद बिच्चियों को मंदिर में रुखने नहीं देती इसलिए उन्हें सोचा अब क्या करें वापसकर तो नहीं बेच सकते क्योंकि उनकी माम बाप तब तब गुजर के थी इसलिए उन्हें सोचा कि मरिया की विवा करके बेचेगे उसके लिए नहीं मंदरन बेचे करीब आड़ दस लोग मरिया को देखने आई और सब लोग पसंद की लेकिन किसके साथ शाधी करवाद हो ये एक प्रिसन्ट था इसलिए मंदरवालों ने इक कहा एक-एक ढंडे में अपने-पने नाम लिखका बंदर में समर्पित करो और उसके साथ प्रात्ना करेंगे जो भी निशाना इस विश्र हमें प्रदान करेंगे उसी के साथ इनकी विवाब होगी सबी लोगों ने उस धंडे में एक एक धंडे ले लिए और उसमें नाम लिख ली यो सबी एक धंडे लेका अपने नाम लेका मंदर में समर्बित लिया इन सारे धंडों को मंदर घर्भ में रेका प्रातना किया और यहीं सोचाओ, कोई न कोई एक निशाने इसर द्वारा हमें प्रदान करेगी दूसरे दिन जब मंदर कॉला और मंदर घर भाउच गई सरे धंडों देके उसमें से सिर्फ एक धंडे में एक फूल था और वही धंडा योसफ के दे इसलिए दिरने लिया मर्या की विवाग योसफ के साथ होगे और ऐसे ही कहाने आज भी पर चलिए दे जिहां, प्रिया बाइंट नबहर भूँ मैंने बताया था, ये बात कोई बाइबल बेस्ट सोरी में नहीं बलकि अप्रमाधित्य, अपोक्रिफल किताब से लिया हुआ है, चाहे कुछ भी हो बाइबल हमसे कहते हैं, योसफ एक धार्मी थे उसने एक धार्मी की जीवच बिताया था जब हम पुराने समय में देखते हैं, उसमय में भी एक धार्मी वेटी थे उत्पती, ग्रंद, अध्याई, चे वचे नौ में कहते हैं, नो के बारे में बिताते हैं, नो एक धार्मिक वेटी होने के कारण, इसरु उन्हें नश्ट करना नहीं चाहा, इसलिए उन से कहते हैं, उन जितने भी जल प्रलै हुआ, उससे बिचने के लिए पोत्पनाग का, उसी में उनकी रशाप्त, उसी प्रेगा, धार्मिक जीवन विदाने वालों को अनद जीवन राप्त होंगे, अब प्रशन एवे, इस धार्मिक जीवन हम कैसे विदा सकते हैं, कैसे जीएंगे धार्मिक जीवन, मित्रों, ए बहुत बड़ी बातों नहीं, सिर्फ तीन बात हम लोग करें तो ये अंद जीवन विदाने में कोई दिकत नहीं कोगे या हम एक धार्मिक व्यक्ति जरूर बनेगे सबसे पाले यूखरिस्त में भाग लेना पौतर बिलिदाने हम जाते हैं हफ्ते में एक बार या महीने में लेकिन प्रबु ने कहां मैं तुमारे साथ रहू का दुनिया के अंद तक में तुमारे साथ रहूं का फ्रबु का सान्यतियत हम इस यूखरिस्त में अपनाते हैं जब हम ग्रेंड करते हैं यूखरिस्त को यूखरिस्त में भाग लेते हैं उसमय हम इस सुर के सद्धी भी हैं इस सुर के साथ हैं इसने कोई अलग ले जाना अलग कार्य करने के जरूर्ट नहीं पड़े जब कभी हमें मौका मिले इंदजार नहीं करना सिर्फ संडे के दिन ही इतवार के दिन ही हम जाएगे नहीं जब कभी हमें मौका मिलते हैं इस पाउत्र भेलिदान में भाग लेना वो भी भाक्ती से सारी संगट मिर जाएगे अदूसरा रोसरी माला माला बिंती अच्छा अम लोग इस माला बिंती को चलाते हैं कभी-कभी वेक्ति के दुरूद से कभी पारिवारी के रूप से संद पापा लुहन पालूस काते हैं when we say the rosary we catch hold of blessed virgin Mary and after that Mary catch hold of us याने जब हम ये माला बिंती चडाते हैं तो उस समय हम लोग मादा मर्यम को पाकड़ का चलते ही और ये माला बिंती चडाने के बाद मादा मर्यम हम को पाकड़ का चलते हैं याने हम सुरशिद हैं एक सुरशिद जीवन बिदाने के लिए एक शांदी में जीवन बिदाने के लिए परिवार के सब मिलक इस पावित्र रोसरी माला को चडाना है माँ हमारी उस तकलीफ में भाग लेका उसे मिठाएगे मानु मैं जब कानावी बाहल सों में दाकरस कदम हो गई माँ कहते हैं इन्हें मदद करो और आग्या देते हैं जो कुछ वो कहते हैं करने के लिए और पूरी परिवार उस बैइचदी से बेच गए उसी प्रगा माह हमारे लिए एक अडवकिट के समाद एक अधिवक्ता के समाद हमारे पास आएंगे और हमारी बात को अपने पुत्र एशु तक ले चलेगे तिसरी बात पाउतरवचन को पढ़ना यह पाउतरवचन में जीवन है यह पाउतरवचन अमारे जीवन की अनुसा जब कभी कुष्म हो जब कभी कष्ट हो उसमें हमारे पास आते हैं और इस वजन द्वारा कुछ ना कुछ आईडिया हमें देते हैं, कुछ ना कुछ उभाय हमें देते हैं और हम उस में से, उस शैतानी कारी से चुटकारा पासकेगे शायद अब लो सुना होगा अगस्टिन के बारे में करीब बती साल तक अपने मंचाहे जीवन विदाया था और जब उनकी माद धुआरा इतनी सारी प्रातना की, कोई असर नहीं हुआ लेकिन एक दिन जब वो बगीजे से गुम रहती, उन्हें एक वानी सुनाई दिया टेई आन्ड रीड लेकर पड़ो कुछ समय रुकने के बाद अगश्चिन आगे बढ़े, इसे कोई मतलब नहीं लेकिन वानी दुआरा उन्हें सुनाई दी, टेई आन्ड रीड लेकर पड़ो अगश्चिन के मन में सोचाई, इसमें कुछ ना कुछ है इसलिए वो बापस अपने घर गई, वाइबल ले ले, वाइबल खोल दे और उसे वाव भाग मिला जहांब संद पाउलोस रोम्यों को लिखते हुए अध्याए 13 वचन 12 रात प्रायह बीद चुकी है, दिन निकलनों को हैं, इसलिए हम अंतकार के कर्मों को त्याग कर, जोदी के शस्त्र दारन कर ले इस वजन उनके दिल में, उनके दिमाग को टेच की आए मित्रों इन दो वजन उनके जीवन में बहुत बदलाब लाया है अपने जीवन में एक अलग तरीका को अपना लिया 32 माग्रहन की, पढ़कर एक पुरोग्द बन गई, और बात में एक बिशप भी और कलीशिया के लिए बहुत सारे किदाबें उसने लिख लिया बहुत सारे, याने बाइबल वजन से उने एक नया जीवन मिला बाइबल बहनों सिर्फ एतीन कारिय अगर हम लोग भी अपने जीवन में लाग करते हैं बार बार दिन में इसको पढ़ते हैं तो हमारा जीवन भी धार्मिक बन चाहेंगे हमें आइंद जीवन मिल जाहेंगे हमारा लच्छे है एक दार्मिक विक्ति बन का अपने जीवन बिदाने के लिए हमने कई उदाहरं देख लिए हमने देखा एक कैसे संपव है तो आईए हम भी कोशिश करें ऐसी एक धार्मिक जीवन बिदाने के लिए इसे शुप से इस महीने जब मादा कलीसिया दौरा हमें दिया गया आगे मादा मर्यम के प्रती प्रतेग रीदी से भट्ति प्रगड़ करने के लिए उनके नवे नाम में भाग लेका उनके रोसरी माला परिवार के सबी लोग मिलका उस प्राहतना को चदाएंगे तो हमारे जीवन में शांती आएगे हमारे जीवन के जो लिश्चे है उसकी पूर्ती हो जाएगे और जिस प्रेगा संद्योसफ एक धार्मिक व्यक्तिते में पे मेरे परिवार वाले पे एक धार्मिकी जीवन पिदाने में सश्चम होगे पुर्णा अब सब को जयेजू